आइए जान लेते हैं उत्तर प्रदेश की आज के सभी ताजा बड़ी खबरें और मुख्य समाचार। बता दें कि अभी भी सीएम योगी आदित्यनाथ और PM Modi ने कई बड़े ऐलान, बड़ी घोषणाएं कर दी हैं। यूपी के सभी पचहत्तर जिलों की महत्वपूर्ण खबरें सिर्फ एक वीडियो में देने वाले हैं। इस खबरों को देखने के बाद आपको कोई अन्य खबरें देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो वीडियो को लाइक करके खबर को एकदम आखिर तक जरूर देख लें।
उत्तर प्रदेश के करोड़ों किसानों को दिवाली का तोहफा, गेहूं पर एम एस पी डेढ़ सौ बढ़ी, सरसों तिलहन में तीन सौ का इजाफा, चना, मसूर, जौ और कुसुम में भी बढ़ोतरी, सीएम योगी ने किया स्वागत। जी हां, आपको बता दें कि केंद्र की मोदी सरकार ने रबी की छह फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य बढ़ा दिया है। सबसे ज्यादा इजाफा सरसों और तिलहन में तीन सौ रुपए किया गया, गेहूं में डेढ़ सौ रुपए प्रति क्विंटल बढ़ाया गया। इस तरह गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य चौबीस सौ पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल हो गया। जौ, चना, मसूर, कुसुम की एम एस पी में भी बढ़ोतरी की गई है। यह फैसला कैबिनेट की मीटिंग में लिया गया। रबी फसल की बुआई लौटते मानसून अक्टूबर नवंबर के समय की जाती है। तो आपको बता दें कि योगी सरकार ने इस फैसले का स्वागत करते हुए कहा कि इससे यूपी के करोड़ों किसानों को लाभ मिलेगा। यूपी के स्कूलों में पांच हजार तिरासी तकनीकी अनुदेशकों की होगी भर्ती, पंद्रह हजार रुपए प्रति माह मिलेगा मानदेय। जी हां, प्रदेश भर के सरकारी अपर प्राइमरी स्तर के स्कूलों में पांच हजार तिरासी तकनीकी अनुदेशकों की भर्ती होगी। आउटसोर्सिंग के माध्यम से इन्हें एक वर्ष के लिए नियुक्त किया जाएगा। सेवा अवधि पूरा होने के बाद सेवा संतोषजनक पाए जाने पर आगे नवीनीकरण किया जाएगा। जिला स्तर पर ही इनकी नियुक्ति की जाएगी और इन्हें करीब पंद्रह हजार रुपए प्रतिमाह मानदेय दिया जाएगा। परिषदीय अपर प्राइमरी स्कूलों से लेकर पीएम श्री विद्यालय, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय तथा अटल आवासीय विद्यालय में इनकी तैनाती की जाएगी। लर्निंग बाय डूइंग के तहत ये अनुदेशक बच्चों को engineering and workshop, energy and environment, agriculture, nursery and gardening तथा होम एंड हेल्थ आदि की तकनीक सिखाएंगे। उत्तर प्रदेश के लोगों के लिए खुशखबरी, ब्लॉकों और गांव-गांव तक चलेगी बसें, पहले छह जिलों में शुरू होगा ट्रायल। दरअसल आपको बता दें कि परिवहन निगम ने प्रदेश के अधिकतर ब्लॉक और गांव-गांव तक बसों की सेवा मुहैया कराने के लिए एक और पहल की है। इसके तहत यूपी के करीब तीन हजार रूटों पर रोडवेज बस और निजी बसों के साथ समन्वय कर इनका आवागमन तय करेगा। कोशिश रहेगी कि हाईवे और लिंक रोड के बीच में पड़ने वाले ब्लॉकों से ये बसें दिन भर में एक बार जरूर गुजरें। इनका समय ऐसे रखा जाएगा जिससे नौकरी पेशा दैनिक यात्रियों और विद्यार्थियों को भी फायदा पहुंचे। परिवहन निगम ने काफी मंथन कर इन रूटों के लिए समन्वय परिवहन व्यवस्था नाम से प्रस्ताव तैयार कर शासन को भेज दिया है। वैसे आप किस जिले से हैं, कमेंट जरूर करें। यूपी के कर्मचारियों के लिए खुशखबरी, दिवाली से पहले एक साथ तीन गिफ्ट दे सकती है योगी सरकार। जी हां, आपको बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा महंगाई भत्ते में तीन फीसदी की वृद्धि करने के फैसले के बाद अब उत्तर प्रदेश के राज्य कर्मियों को भी सरकार बोनस के साथ ही महंगाई भत्ता देगी। तीन फीसदी वृद्धि के साथ महंगाई भत्ता और महंगाई राहत की दर बढ़कर तिरपन फीसदी हो जाएगी। केंद्र सरकार का शासनादेश जारी होने पर वित्त विभाग डी ए व डी आर दिए जाने का प्रस्ताव सरकार के समक्ष प्रस्तुत करेगा। उम्मीद की जा रही कि बहुत ही जल्द राज्य सरकार बोनस और डी ए दिए जाने का आदेश जारी करेगी। और इस बार तो दिवाली से पहले कर्मचारियों को वेतन, बोनस और महंगाई भत्ता तीनों मिलेंगे। वैसे आप कौन सा पेशा करते हैं, कमेंट जरूर करें। यूपी के शिक्षा मित्रों को मानदेय बढ़ोतरी के साथ साथ मिलेगा एक और तोहफा, मुख्यमंत्री योगी ने दिया भरोसा। जी हां, प्रदेश के परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में कार्यरत एक लाख अड़तालीस हजार शिक्षा मित्रों की मांगें पूरी करने को सरकार गंभीर है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षा मित्र संघ के पदाधिकारियों को आश्वासन दिया कि वह जल्द ही उनकी समस्याओं का समाधान करेंगे। सीएम योगी ने शिक्षा मित्र संघ के अध्यक्ष और महामंत्री से कहा कि शिक्षा मित्र निश्चिंत होकर स्कूलों में जाकर मन लगाकर बच्चों को पढ़ाएं। सरकार शिक्षा मित्रों के साथ है, किसी का अहित नहीं होगा। इसके बाद संगठन के महामंत्री सुशील कुमार, कोषाध्यक्ष रमेश मिश्रा ने मुख्यमंत्री के प्रमुख सचिव से मुलाकात की। उन्होंने भरोसा दिलाया है कि जैसे ही आचार संहिता समाप्त होती है, शिक्षा मित्र का शासनादेश जारी कर दिया जाएगा। काशी से देश को छह हजार छह सौ ग्यारह करोड़ की सौगात देंगे PM Modi, बनारस को चौदह प्रोजेक्ट का दिवाली गिफ्ट भी। जी हां, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बीस अक्टूबर के काशी प्रवास के दौरान देश को छह हजार छह सौ ग्यारह करोड़ से तेईस परियोजनाओं की सौगात देंगे। इनमें बनारस से जुड़ी तीन सौ अस्सी करोड़ की चौदह परियोजनाएं शामिल हैं। वहीं दो हजार आठ सौ सत्तर करोड़ रुपए की लागत से वाराणसी के बाबतपुर एयरपोर्ट के विस्तारीकरण से जुड़े कार्यों का शिलान्यास भी करेंगे। प्रधानमंत्री के आगमन से जुड़ी तैयारियां अंतिम चरण में है। प्रधानमंत्री मोदी बनारस से ही आगरा, दरभंगा, अंबिकापुर, रीवा, बागडोगरा और सरसावां शहरों में एयरपोर्ट कार्यों का वर्चुअली शुभारंभ करेंगे। उन्हें पिछले माह इन कार्यों का शुभारंभ करना था, जो किन्हीं कारणों से टल गया था। उत्तर प्रदेश में लखनऊ नगर निगम अब चेक करेगा आधार कार्ड, पार्षद बोले नाले रेलवे लाइनों के किनारे रह रहे रोहिंग्या। जी हां, आपको बता दें कि लखनऊ नगर निगम अब नालों के ऊपर व रेलवे लाइन के किनारे झुग्गी झोपड़ी डालकर रहने वाले लोगों का आधार कार्ड चेक करेगा। मेयर सुषमा खरकवाल ने जोन चार की समीक्षा की। इस दौरान पार्षदों ने बताया कि नाले और रेलवे लाइन के किनारे बांग्लादेशी रोहिंग्या रह रहे हैं। इस पर मेयर ने कहा कि वहां अभियान चलाया जाएगा। इसके अलावा यह भी तय किया गया है कि दिवाली बाद जोन चार में अतिक्रमण के खिलाफ व्यापक पैमाने पर अभियान चलेगा। आधार कार्ड अगर नहीं मिला तो उनको हटा दिया जाएगा। तो क्या यह फैसला सही है, कमेंट जरूर करें। यूपी के परिवहन मंत्री ने किया सड़क सुरक्षा पखवाड़े का समापन, अट्ठाईस नए इंटरसेप्टर वाहनों को दिखाई हरी झंडी, सड़क घटनाओं में पचास परसेंट की कमी लाने का लक्ष्य। दरअसल उत्तर प्रदेश के परिवहन राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार दयाशंकर सिंह की अध्यक्षता में इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में सड़क सुरक्षा पखवाड़ा कार्यक्रम का समापन हुआ। उन्होंने कहा कि गांधी जयंती समारोह से शुरू होकर आज सड़क सुरक्षा पखवाड़े का समापन हो रहा है। परिवहन मंत्री ने कहा, सड़क सुरक्षा बहुत ही महत्वपूर्ण विषय होने के साथ आज के समय में बहुत ही आवश्यक भी है। उनके अनुसार आज प्रदेश तेरह हाईवेज के साथ देश में सबसे अधिक हाईवेज वाला प्रदेश है, जिसमें से छह हाईवेज बन चुके हैं और अन्य पर तेजी से काम चल रहा है। यूपी में मुफ्त में लगेगा स्मार्ट मीटर, नहीं देना होगा सर्विस केबल चार्ज, जानिए क्या है इनके फायदे। तो आपको बता दें कि पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के शीर्ष अधिकारियों ने अपने अपने सरकारी आवासों पर स्मार्ट मीटर लगवाया। प्रबंध निदेशक ईशा दुहन ने विक्टोरिया पार्क स्थित हाइडिल कॉलोनी स्थित अपने सरकारी आवास में स्मार्ट मीटर लगवाने के दौरान कहा कि इसे लेकर तरह तरह की भ्रांतियां फैलाई जा रही हैं। स्मार्ट मीटर निःशुल्क लगाया जाएगा और इसे लगाने के लिए अगर सर्विस केबल की आवश्यकता होगी तो उसे भी निःशुल्क उपलब्ध कराया जाएगा। उन्होंने कहा कि स्मार्ट मीटर लगने के बाद उपभोक्ताओं को बिजली के बिल से झंझट से निजात मिल जाएगी। तो आपको बता दें कि स्मार्ट मीटर इन्होंने इसलिए लगवाया ताकि लोगों को भी भरोसा हो जाए। यूपी में दिवाली पर सफर होगा आसान, सत्रह से ज्यादा जिलों के लिए चलेंगी चौरानवे स्पेशल ट्रेनें, सौ अतिरिक्त कोच भी लगेंगे। दरअसल दिवाली और छठ पर्व पर यात्रियों की भीड़ को देखते हुए पूर्वोत्तर रेलवे सत्रह से ज्यादा जिलों के लिए चौरानवे एक्स्ट्रा स्पेशल ट्रेनें चलाएगा। साथ ही नियमित ट्रेनों में सौ अतिरिक्त कोच लगाए जाएंगे। यात्रियों की सुविधा के लिए सभी स्टेशनों पर क्यू आर कोड की सुविधा प्रदान कर दी गई है। यात्री टिकट का ऑनलाइन भुगतान कर सकें। इतना ही नहीं, तिरालीस स्पेशल ट्रेनें लखनऊ मंडल से चलेंगी, वहीं इक्यावन ट्रेनें लखनऊ होकर गुजरेंगी। यह जानकारी पूर्वोत्तर रेलवे लखनऊ मंडल डी आर एम आदित्य कुमार ने कही है। उत्तर प्रदेश के विजेथुआ महोत्सव के आयोजन पर Cmyogi ने जताई प्रसन्नता। एम एल ए राजप्रसाद उपाध्यक्ष और राजेश गौतम ने की मुलाकात। दरअसल विजेथुआ महावीरन धाम में छब्बीस से तीस अक्टूबर तक आयोजित विजेथुआ महोत्सव की तैयारियों के साथ साथ अतिथियों व रामकथा प्रेमियों को आमंत्रित करने की तैयारियां जोरों पर हैं। कादीपुर विधायक राजेश गौतम और सत्यपथ फाउंडेशन के संरक्षक विवेक तिवारी ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात कर महोत्सव में आगमन के लिए आमंत्रित किया है। वहीं विधायक राजप्रसाद उपाध्याय ने भी इस कार्यक्रम को लेकर सीएम से भेंट की। यूपी में अब मेडिकल स्टोर खोलना हुआ आसान, नियमों के फेर में नहीं फंसेगा ड्रग लाइसेंस। जी हां, आपको बता दें कि दवा कंपनी खोलने व औषधि की बिक्री के लिए लाइसेंस देते समय उद्यमियों को आगे दूसरे व्यवसाय की तरफ फर्म का आकार, निवेश, घरेलू या विदेशी निवेशक और व्यवसाय के जोखिम जैसे नियमों की कसौटी पर नहीं कसा जाएगा। इन्वेस्ट यूपी के business reform action plan B R A P दो हजार चौबीस में इसके शामिल होने के कारण लाइसेंस के लिए उद्यमियों को कठिनाई उठानी पड़ रही है। ऐसे में खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन विभाग ने इससे छूट देने की मांग के लिए पत्र लिखा है। उत्तर प्रदेश में अक्टूबर में होने वाली पी सी एस प्री परीक्षा स्थगित, दिसंबर में इस तारीख को हो सकते हैं एग्जाम। दरअसल आपको बता दें कि मानक के अनुरूप परीक्षा केंद्र नहीं मिलने के कारण उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सत्ताईस अक्टूबर को प्रस्तावित सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा पी सी एस प्रारंभिक परीक्षा दो हज़ार चौबीस स्थगित कर दी है। अब यह परीक्षा सात और आठ दिसंबर को संभावित है। मुख्य सचिव मनोज कुमार सिंह की अध्यक्षता में अठारह अक्टूबर को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होने वाली समीक्षा बैठक में सात और आठ दिसंबर को परीक्षा के लिए केंद्र निर्धारण पर चर्चा होगी। वैसे तिथियों को लेकर आयोग ने अपना रुख साफ नहीं किया है। आयोग के परीक्षा नियंत्रक हर्षदेव पांडे ने सूचित किया है कि उन्नीस जून के शासनादेश के मुताबिक परीक्षा स्थगित की गई है।
उत्तर प्रदेश में पराली जलाने वालों पर अब होगी सख्त कार्रवाई। डी एम ने ब्लॉक वार सौंपी जिम्मेदारी, ड्रोन उड़ाकर भी की जाएगी निगरानी। जी हां, आपको बता दें कि पराली जलाने वालों के खिलाफ लगातार सुप्रीम कोर्ट के कड़े निर्देश के बाद अब सख्त कार्रवाई की जाएगी। जिले के ग्रामीण इलाकों में ड्रोन उड़ाए जाएंगे और निगरानी की जाएगी, जिससे कि अलीगढ़ में खेतों में कोई पराली न जलाए। इसके अलावा प्रदेश के अन्य जिलों में भी ऐसी सख्ती बरती जाएगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही तगड़ा झटका केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को दिया। उन्होंने कहा कि लगातार पराली जलाने की घटनाएं आ रही हैं, आप लोग केस क्यों नहीं दर्ज कर रहे हैं और उससे प्रदूषण काफी ज्यादा फैल रहा है। तो अब आपको बता दें कि अब सरकार भी कुछ नहीं कर पाएगी, आपको पराली जलाने पर रोक लगाना ही पड़ेगा, वरना आप पर कार्रवाई की जा सकती है, क्योंकि यह सुप्रीम कोर्ट का निर्देश है और कोर्ट का निर्देश जो है सरकार को मानना ही पड़ेगा, हर हाल में मानना पड़ेगा। इसीलिए इतनी ज्यादा सख्ती बढ़ा दी गई है। यूपी में स्कॉलरशिप के लिए पचहत्तर परसेंट हाजिरी जरूरी, ऐप से लगानी होगी फेशियल अटेंडेंस। जी हां, आपको बता दें कि ग्रुप वन के कोर्स वाले पिछड़ा वर्ग के छात्रों को छात्रवृत्ति के लिए ऐप से फेशियल अटेंडेंस लगानी होगी। उपस्थिति पचहत्तर परसेंट से कम होने पर स्कॉलरशिप से वंचित होना पड़ेगा। प्रक्रिया को पारदर्शी बनाने के लिए पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग ने ग्रुप वन के कोर्स के लिए बायोमेट्रिक अटेंडेंस की व्यवस्था लागू की थी। कॉलेजों को अपने खर्च पर मशीन लगानी थी। प्रबंधकों ने अतिरिक्त बोझ को लेकर विरोध जताया, जिसके बाद शासन स्तर पर अधिकारियों ने बायोमेट्रिक अटेंडेंस की व्यवस्था में बदलाव कर दिया। ऐप कॉलेज परिसर में ही ओपन होता है। ऐप जब कॉलेज में रहेगा तभी ओपन होगा, दूसरी जगह से उसे ओपन करके हाजिरी नहीं लगाया जा सकता। दिवाली से पहले उनचास लाख केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ा तोहफा, महंगाई भत्ते में तीन परसेंट की हुई बढ़ोतरी। जी हां, केंद्रीय कर्मचारियों को मिलने वाले महंगाई भत्ते में तीन परसेंट की बढ़ोतरी मोदी सरकार ने कर दी है। ताजा जारी कैबिनेट मीटिंग में डी ए बढ़ोतरी पर यह फैसला हो गया। दिवाली से पहले हुई इस बढ़ोतरी के बाद महंगाई भत्ता पचास परसेंट से बढ़कर तिरपन परसेंट हो गया है। इसका फायदा करीब उनचास लाख अट्ठारह हजार केंद्रीय कर्मचारियों और चौसठ लाख नवासी हजार पेंशनर्स को होगा। डी ए हर छह महीने में बढ़ता है, यानी बढ़ा हुआ डी ए एक जुलाई से मिलेगा, यानी कर्मचारियों को तीन महीने का एरियर बकाया भुगतान मिलेगा। उत्तर प्रदेश में मेड ने अपने यूरिन से आटा गूंथ कर रोटी बनाई। गाजियाबाद में बिजनेसमैन का पूरा परिवार बीमार, किचन में कैमरा लगाने पर पकड़ी गई। जी हां, आपको बता दें कि गाजियाबाद में एक नौकरानी बिजनेसमैन के किचन में टॉयलेट करते हुए पकड़ी गई। वह बर्तनों में टॉयलेट करती थी। आरोप है कि इसके बाद खाना बनाने में इसी यूरिन का इस्तेमाल करती थी। बिजनेसमैन का पूरा परिवार बीमार रहने लगा। शक हुआ तो बिजनेसमैन की पत्नी ने चुपचाप मोबाइल का कैमरा ऑन करके किचन में रख दिया। इससे उसकी हरकत कैमरे में कैद हो गई। बिजनेसमैन की पत्नी ने पुलिस से शिकायत की। इसके बाद नौकरानी को गिरफ्तार कर लिया गया। वह ऐसा क्यों करती थी, अभी तक साफ नहीं हो पाया है। पुलिस ने नौकरानी के खिलाफ संक्रामक रोग फैलाने की धारा में केस दर्ज किया है।
यूपी में भ्रष्टाचार और लापरवाही में एक और एक्शन, योगी सरकार ने जिला समाज कल्याण अधिकारी को किया सस्पेंड। दरअसल आपको बता दें कि भ्रष्टाचार और विभागीय कार्यों में लापरवाही बरतने के मामले में एक और कड़ी कार्रवाई हुई है। यूपी सरकार ने जिला समाज कल्याण अधिकारी रचना शर्मा को सस्पेंड कर दिया है। यह बुलंदशहर की घटना है। डी एम चंद्र प्रकाश सिंह ने लापरवाही बरतने और शिकायतों के आधार पर कार्रवाई की संस्तुति कर शासन को रिपोर्ट भेजी थी, जिसके बाद शासन की ओर से लखनऊ में कार्रवाई करते हुए इन्हें अटैच कर दिया गया। जिला समाज कल्याण अधिकारी रचना शर्मा के खिलाफ भ्रष्टाचार और विभागीय कार्यों में लगातार लापरवाही की शिकायतें मिल रही थी। उत्तर प्रदेश में निवेशकों की सहूलियतों में इजाफा करेगी योगी सरकार, जानिए क्या बना रही है प्लान। जी हां, अगर आप भी बिजनेसमैन हैं तो आपको बता दें यूपी में आने वाले निवेशकों के चलते योगी सरकार उनकी सहूलियतों में और इजाफा करने की तैयारी चल रही है। प्रदेश में औद्योगिक प्राधिकरणों में प्रॉपर्टी मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम को लागू करने और उसके जरिए निवेशकों से चरणबद्ध समाज की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने की योजना पर काम भी शुरू हो गया है। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि सरकार निवेशकों की सहूलियतों में इजाफा करने की दिशा में व्यापक कदम उठा रही है। इस क्रम में निवेश मित्र एक बड़ा माध्यम बन रहा है। तो निवेश मित्र पोर्टल पर काफी सारी सुविधाएं विकसित की जा रही हैं, जिससे आपको ऑनलाइन लाभ मिलेगा। उत्तर प्रदेश के डी जी पी का बड़ा ऐलान, धार्मिक जुलूस निकलने पर विशेष सावधानी रखें। जी हां, आपको बता दें कि बहराइच में मूर्ति विसर्जन के दौरान हुए बवाल के बाद डी जी पी प्रशांत कुमार ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रदेश के कानून व्यवस्था की समीक्षा की। डी जी पी ने निर्देश दिए हैं कि मिश्रित आबादी वाले क्षेत्रों में किसी भी धार्मिक जुलूस के गुजरने पर विशेष सावधानी रखी जाए। डी जी पी ने सोशल मीडिया पर अफवाह फैलाकर माहौल बिगाड़ने की कोशिश करने वालों पर सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए। साथ ही ये कहा कि ऐसे लोगों को चिन्हित कर उनके खिलाफ एफ I R भी दर्ज की जाए। डी जी पी ने इन मामलों में आरोपितों के खिलाफ हुई कार्रवाई रिपोर्ट भी सभी ए डी जी जोन से तलब की है। यूपी में सहारा इंडिया भवन पर ई डी का छापा, दस्तावेज खंगाले, दो निदेशक समेत कई कर्मचारियों से हुई पूछताछ। दरअसल आपको बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय ई डी के कोलकाता टीम ने लखनऊ में कपूरथला स्थित सहारा इंडिया कंपनी के कार्यालय में कई घंटे तक छानबीन की। सर्वे करने आई इस टीम ने दो निदेशकों समेत कई कर्मचारियों से पूछताछ की। इन लोगों से इंडिया क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी में सहारा इंडिया की ओर से जमा कराए गए पच्चीस हजार करोड़ रुपए के बारे में पूछताछ की। साथ ही कंपनी की ओर से खरीदी गई कई जमीनों और निदेशकों के बारे में पूरा ब्यौरा भी लिया। इस कंपनी का मुख्य कार्यालय कोलकाता में है। उत्तर प्रदेश में मंत्री दिनेश प्रताप सिंह के घर पर लिखा चोर बेईमान। लखनऊ में कांग्रेस नेता ने कहा प्रियंका गांधी के खिलाफ गलत बात बर्दाश्त नहीं। जी हां, मंत्री दिनेश प्रताप सिंह के घर के गेट पर यूपी कांग्रेस के महासचिव अनिल यादव ने काले पेंट से चोर बेईमान लिख दिया। नेम प्लेट पर भी कालिख पोत दी। सिक्योरिटी गार्ड्स ने उन्हें रोका तो झगड़ा हो गया। जाते जाते अनिल यादव धमकी देकर गए। उन्होंने कहा दिनेश प्रताप ने प्रियंका गांधी पर जो अभद्र टिप्पणी की है उसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हमारी नेता के खिलाफ अगर कोई कुछ भी बोल देगा स्वीकार नहीं करेंगे। अगर दिनेश प्रताप मिल जाते तो उनके चेहरे पर भी कालिख पोत देता।
यूपी के वाराणसी में बनेगा देश का सबसे चौड़ा रेल रोड पुल, PM Modi की काशी कैबिनेट को बड़ी सौगात। जी हां, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में गंगा पर देश का सबसे चौड़ा रेल और रोड पुल बनाया जाएगा। केंद्रीय कैबिनेट ने इसकी मंजूरी दे दी है। गंगा पर एक सौ सैंतीस साल पुराने मालवीय पुल के ठीक बगल में बनने वाले इस पुल पर ऊपर छह लेन की सड़क और नीचे चार लेन का रेल ट्रैक होगा। PM Modi इसी रविवार वाराणसी को अरबों के सौगात देने भी आ रहे हैं। माना जा रहा है कि इस दौरान पुल का शिलान्यास भी हो सकता है। इस पुल के बनने से यूपी के बिहार और पूर्वोत्तर भारत के राज्यों में रेल और सड़क मार्ग से आवागमन आसान और किफायती हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में किसान से ट्यूबवेल कनेक्शन के नाम पर जे ई ने मांगी तीस हजार की रिश्वत, जानिए फिर क्या किया कि हो गया एक्शन। जी हां, अगर आपसे भी कोई रिश्वत मांगे तो आपको बता दे रहे हैं, यूपी में भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी मामले में कार्रवाई लगातार जारी है। ताजा मामला बरेली से सामने आया है। यहां पर एक जे ई ने किसान से ट्यूबवेल कनेक्शन के नाम पर तीस हजार रुपए की मांग की। एंटी करप्शन की टीम ने जे ई को रिश्वत लेते रंगे हाथ धर दबोचा। टीम ने जे ई को गिरफ्तार करके फतेहगंज पश्चिमी थाने में एफ आई आर दर्ज की है। तो आपको बता दें कि आप भी एंटी करप्शन ब्यूरो में शिकायत कर सकते हैं अगर कोई कर्मचारी ऐसे रिश्वत मांगता है। हाँ, पुलिस के खिलाफ शिकायत मत करिएगा, नहीं तो पुलिस आपको ही उल्टा फंसा देगी। वो केस तो आपको बताया था ना हमने उस दिन। उत्तर प्रदेश में बाईस अक्टूबर तक घोषित होंगे भाजपा उम्मीदवार। चार सीटों पर सपा उम्मीदवार घोषित होने का इंतजार कर रही भाजपा। जी हां, विधानसभा उपचुनाव में भाजपा उम्मीदवारों की घोषणा बाईस अक्टूबर तक हो जाएगी। उम्मीदवारों की घोषणा से पहले दिल्ली में भाजपा के शीर्ष नेतृत्व और प्रदेश के नेताओं के बीच मंथन का एक और दौर हो सकता है। यूपी में विधानसभा के नौ सीटों पर उपचुनाव की तारीख का ऐलान हो गया। उपचुनाव के लिए अठारह से पच्चीस अक्टूबर तक नामांकन दाखिल किए जाएंगे। उपचुनाव में भाजपा के प्रत्याशियों के लिए बनाए गए पैनल पर भाजपा के शीर्ष नेतृत्व और प्रदेश सरकार में संगठन व सरकार के लोगों के बीच चर्चा हो गई है। एक दौर में और चर्चा होने वाली है। उत्तर प्रदेश में पूर्व सांसद जया प्रदा को कोर्ट से मिली बड़ी राहत, आचार संहिता उल्लंघन मामले में हुई बरी। जी हां, रामपुर की पूर्व सांसद जया प्रदा को बड़ी राहत मिल गई है। आचार संहिता उल्लंघन मामले में एम पी एम एल ए court ने उन्हें बरी कर दिया। दरअसल दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव सड़क के उद्घाटन का मामला था, जिसे लेकर आचार संहिता उल्लंघन के आरोप में केस दर्ज हुआ था। इस पर रामपुर की स्वार पुलिस ने केस दर्ज कर कोर्ट को चार्जशीट भेजी थी, जिस पर M P M L A magistrate court ने फैसला सुनाते हुए जया प्रदा को बरी कर दिया है। यूपी में छिहत्तर हजार पाँच सौ तिरपन के ऑल टाइम हाई पर सोना इस साल अब तक तेरह हजार दो सौ एक रुपए महंगा हुआ। साल के आखिर तक अठहत्तर हजार तक जा सकता है। जी हां, जैसा कि हमारा पूर्वानुमान था, सोने के दाम में कोई गिरावट नहीं आई है। और अभी क्या दोस्तों, दिवाली था, दशहरा था, इसकी वजह से सोने के दाम में कोई गिरावट नहीं आई। अब तो लगन भी शुरू होने वाला है, इससे कहा जा रहा है कि अठहत्तर हजार रुपए तक साल के अंत तक पहुंच जाएगा सोना। तो फिलहाल जो है दस ग्राम चौबीस कैरेट सोने का भाव छह सौ तेईस रुपए बढ़ गया और छिहत्तर हजार पांच सौ तिरपन रुपए प्रति दस ग्राम शुद्ध सोना पहुंच गया है चौबीस कैरेट वाला। वहीं आपको बता देते हैं चांदी इस समय क्या चल रही है, तो चांदी सत्रह सौ बारह रुपए बढ़ गई है और इक्यानवे हजार पाँच सौ बारह रुपए प्रति किलो हो गई है। जी हाँ, इससे पहले ही दिन चांदी नवासी हजार आठ सौ पर थी, तो आप समझ पा रहे होंगे चांदी इस समय अपने ऑल टाइम हाई पर रिकॉर्ड बना रही है। वहीं बाईस कैरेट सोना सत्तर हजार एक सौ तेईस और अट्ठारह कैरेट सोना सत्तावन हजार चार सौ पंद्रह रुपये प्रति दस ग्राम चल रहा है। CM Yogi राजनाथ समेत नौ नेताओं के सुरक्षा से हटेंगे एन एस जी कमांडो, अब वी I P security में तैनात नहीं होंगे, इनकी जगह सी आर पी एफ जवान लेंगे। जी हां, केंद्र सरकार ने नेशनल सिक्योरिटी गार्ड को वी I P security से हटाने का फैसला लिया है। इसकी जगह केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के जवान लेंगे। अगले महीने से आदेश लागू हो जाएगा। पार्लियामेंट की सिक्योरिटी में लगे रिटायर्ड सी आर पी एफ जवानों को स्पेशल ट्रेनिंग दी जाएगी। उन्हें वी I P security wing में भेजा गया। इसके लिए नई बटालियन बनाई गई है। ट्रेनिंग पूरी होने के बाद ये जवान वी I P सुरक्षा में तैनात होंगे। सी जे आई चंद्रचूड़ का ऐतिहासिक फैसला, सुप्रीम कोर्ट में न्याय की देवी की नई मूर्ति रखवाई, आंख से पट्टी हटी, हाथ में तलवार की जगह संविधान की किताब। दरअसल आपको बताने कि सुप्रीम कोर्ट में लेडी ऑफ जस्टिस यानी न्याय की देवी की नई मूर्ति लगाई गई है। इस मूर्ति की आंखों से पट्टी हटा दी गई, जो अब तक कानून के अंधे होने का संकेत देती थी। वहीं इसके हाथ में तलवार की जगह संविधान की किताब दी गई है, यानी इस बार दंड नहीं न्याय मिलेगा। यह मूर्ति सुप्रीम कोर्ट के जजों की लाइब्रेरी में लगाई गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस नई मूर्ति को सी जे आई डी वाई चंद्रचूड़ ने ऑर्डर देकर बनवाया है। इसका उद्देश्य यह संदेश देना है कि देश में कानून अंधा नहीं है और यह सजा का प्रतीक नहीं है बल्कि न्याय का प्रतीक है। इस पर मैं आपकी राय जरूर जानना चाहूंगा, एक कमेंट तो आज कर दें। तो आज के लिए बस इतना ही। प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। यूपी की रोज की ऐसी ताजा खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबा लें।